Hello students, last question discuss करेंगे हम Exercise 2.4 के लिए और चैप्टर नंबर सेकंड आपका हो जाएगा कंप्लीट। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 16 आपको, An earthquake is measured with an amplitude 3000 times as large as smaller possible measurable amplitude A naught. अब देखो दो आपके पास नॉट हो गए ना, दो आपके पास नॉट हो गए, तो कैलकुलेट द रिक्टर स्केल आपके सामने गिवन है with the two decimal digits where two decimal digits answer लिखना where A is the amplitude of earthquake. अब देखना गिवन कंडीशन हम कैसे लेंगे, let A is the amplitude of earthquake, यही वैल्यू है, ठीक है सर। तो earthquake is measured with an amplitude आपके पास हो गया 3000 times as large as an small possible measurable amplitude, और ए नॉट जो है वो क्या हो गया आपके पास, is the smallest possible measurable amplitude, ठीक है सर। दो हो गए हमारे पास, कितने हो गए, दो हो गए हैं, ठीक है भाई। अब ये बोल क्या रहा है, earthquake is measured with an amplitude, ये आपके पास ए है इक्वल्स टू 3000 टाइम्स कितना, 30,000 हो गए, 30,000 times then the larger as large as smallest possible, ये आपका ए नॉट क्या हो गया, स्मॉलेस्ट हो गया, है ना। ए नॉट को नीचे भेजूं तो देखो ए अपॉन ए नॉट की वैल्यू कितनी हो गई आपके पास, 30,000 हो गई है, ठीक है। अब आ जाओ रिक्टर स्केल पे। रिक्टर स्केल क्या बोल रहा है, R equals to log 10, value दे रखी है ए बाय ए नॉट, तो यहाँ मैं इसको पुट कर सकता हूँ बिल्कुल सर। तो लॉग 10 और ये वैल्यू हो गई 30,000 आपकी यहाँ पे पुट हो गया। अब आपको यहाँ पे सिंपली लॉग निकाल देना है इसका, कैसे निकाल देना लॉग, तो लॉग कैसे निकालते हैं भाई, सबसे पहले निकालेंगे हम कैरेक्टरिस्टिक, पॉइंट के पहले डिजिट मान लेते हैं 1 2 3 4 5, 5 में से 1 गया कितना हो गया, 4 हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखो अब निकाल लेते हैं अपन इसमें एम, कैसे निकालेंगे, 4 डिजिट सेलेक्ट करनी है आपको, 3 0 0 0 ओनली 3000। अब आ जाओ लॉग टेबल पर, तो लॉग टेबल कहाँ गई आपकी, ओके हाँ भाई। अब देखो 30 सेलेक्ट किया मैंने यहाँ से, लाइक 30, इसका 0 वाला 4771 उठाना है अपन को ना, 4771, 4771 क्या हो जाएगा फाइनल आंसर, 4.4771 हो जाएगा। बताओ होगा या नहीं होगा? हाँ सर हो जाएगा, ये वैल्यू यहाँ पर नहीं है, कितना हो गया आपके पास, ये 477 हो गया आपके पास 1। बताओ हुआ नहीं हुआ? हाँ सर हो गया। आप ये बताओ मुझे कि ये r इक्वल्स टू जो वैल्यू दे रखी है, r equals to log 10 30,000, वो क्या हो जाएगी मेरे पास 4.4771। अगर मुझे यहाँ पे 2 डिजिट तक लिखना है इसको, ओनली राउंड ऑफ 2 डिजिट ने बोला 2 डेसिमल डिजिट तक अगर आप इसको लिखोगे तो r इक्वल्स टू 4.5 कह सकते हो क्या? हाँ सर बिल्कुल कह सकते हैं। तो देखो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ hence Richter scale with two आपके पास हो चुकी है। Calculate the Richter scale with two decimal point where is the amplitude, तो ये हो गया आपका रिक्टर स्केल are का वैल्यू हो गया है 4.5। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है यहाँ पे? ये हुआ कंप्लीट आपका Exercise 2.4 कंप्लीटेड, क्लियर है यहाँ पे? ठीक है सर। और इसी के साथ हमने Chapter 2 कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद आपको, इस एक्सरसाइज के बाद आपको कुछ एमसीक्यूज मिलेंगे, ठीक है, और असेशन रीजंस वाले क्वेश्चंस मिलेंगे, तो वो क्वेश्चंस आपको खुद को सेल्फ करने पड़ेंगे, वो मैं नहीं कराऊंगा। क्यों? क्योंकि जब इतनी एक्सरसाइज आपने कर ली है तो एमसीक्यूज वगैरह में डाउट कैसे हो सकता है, मतलब आप खुद से करो उसको ट्राई और देखो आपको कहाँ पे डाउट आ रहा है। अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन ऐसा लगता है कि नहीं सर ये बिल्कुल नहीं बन रहा है, बिल्कुल समझ से बाहर जा रहा है, तो आप मुझे कमेंट्स में बताना या फिर मेल करना अबाउट सेक्शन में जाकर, मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी। बाकी अगर एक्सरसाइज कंसेप्ट आपने इतना भी समझ लिया तो मान के चलो आपके इसमें मार्क्स कहीं नहीं कटने वाले हैं, आपको लॉग और एंटी लॉग बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। बस आपको ए टू जेड यहाँ पर क्वेश्चंस कर लेते हैं। तो यहाँ पर अपन ने क्या किया है, M L Aggarwal book follow कर रहे हैं अपन। क्यों? क्योंकि मोस्टली स्कूल्स के अंदर, कोचिंग्स के अंदर इसी को मतलब यूज कर रहे हैं और बहुत सारे बच्चे जो है टोटल देखा जाए तो मोस्टली जहां तक मैंने देखा है स्टूडेंट्स को, कॉमर्स मैथ्स वाले बच्चों को, वो मोस्टली स्टूडेंट जो है M L Aggarwal ही फॉलो करते हैं। इसलिए मैंने ये बुक सेलेक्ट करी है ताकि इसके सारे क्वेश्चंस आपको एक बार करवा दूं मैं। और Class 11th और ट्वेल्थ के लिए कंप्लीट लेक्चर आपको, अ, प्लेलिस्ट में सेपरेटली प्रोवाइड हो जाएंगे। आपको क्लास 9 से लेके ट्वेल्थ का कंप्लीट मैथ्स मिलेगा, ठीक है, जिसमें हम एनसीईआरटी फॉलो कर रहे हैं। अभी एक M L Aggarwal चल रही है अपने पास इलेवन ट्वेल्थ के लिए, अ, एनसीईआरटी नाइन टू ट्वेल्व भी हो ही गई है, M L Aggarwal eleven twelfth की चल रही है अपने पास। और इसके अलावा हम आरडी सॉल्व कराने वाले हैं, ठीक है, आरडी शर्मा बुक, ठीक है। अभी इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए सोचा है मैंने, अभी स्टार्ट नहीं करेंगे लेक्चर्स, ठीक है, सोच रहा हूं ऐसा मतलब स्टार्ट करने की, अगर टाइम बच जाता है तो थोड़ा सा। और इन सब के बाद अपन स्टार्ट करेंगे अपने जेई के बैचेस, ठीक है। पता नहीं है सब कुछ कितने, अ, टाइम में होगा, बट हाँ सोचा तो है तो पूरा हो जाएगा। मैथ्स के अलावा और भी सब्जेक्ट्स के लिए क्लासेस अगर आप लोग चाहते हैं कि लगे टीचर्स वगैरह बहुत शानदार टीचर्स है मेरे कॉन्टैक्ट में, अगर वो यहाँ पर आके पढ़ाएं तो प्लीज आपको उसके लिए थोड़ा सपोर्ट दिखाना होगा, लाइक करना होगा, अगर आपको लेक्चर समझ में आ रहे हैं, पसंद आ रहे हैं, शेयर करना होगा more and more, and channel को सब्सक्राइब करना होगा आपको, तभी यहाँ पर जो है और टीचर्स को बुलाने का जो बजट बैठ पाएगा, ठीक है। सब मेरी तरह उठ के नहीं आ सकते यहाँ पर, उन्हें कुछ ना कुछ देकर ही लाना पड़ेगा, तो उसके लिए आप लोगों को थोड़ी हेल्प करनी है ताकि चैनल ग्रो करे एंड अपन यहाँ पर टीचर्स वगैरह यहाँ पर बुला सके। क्लियर है यहाँ पे? तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट Chapter 3 के साथ। Chapter 2 कंप्लीट हो गया, प्रैक्टिस करना और कमेंट्स में बताना किन किन के स्कूल्स के अंदर ये चैप्टर कंप्लीट हो गया और किन किन को डाउट बिल्कुल नहीं है और स्कूल में मार्क्स एकदम अच्छे वाले आ रहे हैं, ठीक है। तो मिलेंगे अपन नेक्स्ट Chapter 3 के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।